कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, क्रिप्टो मार्केट के अंदर हर दिन नए नए प्रोडक्ट लॉन्च होते हैं। आप सुन ही होंगे कि आज किसी ने NFT marketplace launch किया, आज किसी ने वेब थ्री के लिए कुछ लॉन्च किया, आज किसी ने मेटावर्स का प्रोजेक्ट लॉन्च किया, आज किसी ने ब्लॉकचेन लॉन्च किया, आज किसी ने गेम लॉन्च किया। तो दोस्तों आप ओनली सुनने से क्या करते हैं, उस कंपनी का कोइन खरीद लेते हैं, तो वो आपकी सबसे बड़ी गलती है। ओनली लॉन्च करने से कुछ नहीं होगा, उसके कितने यूज़र हैं वो भी देखना पड़ेगा और उससे कंपनी को फ़ायदा कितना है ये भी देखना पड़ेगा। और अगर बहुत बड़ा ही प्लेटफॉर्म है तो वो भी देखना पड़ेगा कि इस प्लेटफॉर्म को बनाने के लिए कौन-कौन से लोगों ने उसके अंदर पैसा डाला है, और अगर उसका टोकन है, अगर ज़्यादा लोगों ने पैसा डाला है वो आपको पता चल रहा है, या तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये पता चल रहा है कि वो प्रोडक्ट का यूज़ ज़्यादा लोग कर रहे हैं और कंपनी को फ़ायदा भी हो रहा है, तो आपको फ़ायदा होगा। ठीक है, आज ऐसे ही हम एक NFT marketplace और उसके टोकन के बारे में चर्चा करने वाले हैं, जो कि एक नया टोकन है। आपको कुछ जानने को भी मिलेगा, कुछ फ़ायदा भी देखने को मिलेगा। अब हम NFT की बात करेंगे तो NFT को खरीदने एंड बेचने के लिए उसके मार्केट प्लेस बनते हैं। मार्केट के अंदर सबसे पहला NFT marketplace जहां पे NFT खरीदा जा सके और बेचा जा सके, लॉन्च हुआ था 2017 के अंदर ओपनसिया नेम का प्लेटफॉर्म, जो कि शायद काफ़ी सारे लोग इसे जानते हैं। ओपनसिया काफ़ी फेमस भी हुआ और आज की तारीख के अंदर भी देखेंगे तो ये टॉप के ऊपर चलने वाला NFT marketplace है। तो दोस्तों NFT marketplace मतलब जहाँ पे NFT खरीदा जा सके, बेचा जा सके, या तो NFT को क्रिएट किया जा सके और वहाँ से रेवेन्यू बनाया जा सके। ओपनसिया के बाद हम देखेंगे ऑलमोस्ट अभी 852 जितने मार्केट प्लेस है, बट इनमें से तो 10 ही अच्छे चल रहे हैं, तो 10 ही को ही देखना है, बाकी को नहीं देखना है। बाकी नेम के NFT marketplace है। मैंने शुरू में बताया ना कि कोई प्रोजेक्ट अपने टोकन में हाइप लाने के लिए क्या करता है, कोई मार्केट प्लेस बना देता है और सभी लोगों को बताता है कि हमने NFT marketplace बनाया, बट वॉल्यूम उसमें जीरो रहता है। देखिए लास्ट दो वाले में कोई एक्टिविटी नहीं है, कोई यूज़र नहीं है, कोई ट्रैफिक नहीं है, तो इस मार्केट प्लेस का कोई फ़ायदा नहीं है। अब हम टॉप के देखेंगे, वॉल्यूम वाइज देखेंगे और यूज़र्स बेस देखेंगे तो फर्स्ट नंबर के ऊपर अभी भी देखेंगे तो ओपन सिया चल रहा है, सेकंड नंबर के ऊपर चल रहा है ब्लर, थर्ड नंबर के ऊपर चल रहा है मैजिक आइडन, फोर्थ नंबर के ऊपर चल रहा है एलिमेंट, फिफ्थ नंबर के ऊपर चल रहा है immutable X marketplace, six number के ऊपर चल रहा है टेंसर, सेवन नंबर ऊपर चल रहा है एक्स टू वाई टू। उसके बाद आठवां नंबर देखेंगे मूडर, फिर सोरारे, फिर काफ़ी सारे दिख रहे हैं यहाँ पर। देखिए एक्जी का भी मार्केट प्लेस ग्यारहवें नंबर के ऊपर है, एक्जी इन्फिनिटी इसका प्रोजेक्ट है, ग्यारहवें नंबर के ऊपर है। और फिर रारीबल, इसका भी टोकन के बारे में आपने सुना होगा, रारी। अब यहाँ पर टॉप कौन हुआ, ओपन सिया।
अब देखिए ओपन सिया का तो टोकन नहीं है, तो अब सेकंड जो है ब्लर, इसका टोकन है, तो इसके बारे में बात करेंगे। अक्सर ये पहले एंड दूसरे नंबर के ऊपर रहता है। देखिए कभी-कभी ये पहले नंबर के ऊपर चला जा रहा है और ये लॉन्च हुआ है ओपन सिया के बाद, तो अच्छी चीज़ तो ये है ओपन सिया के बाद आया तो भी अच्छा खासा इसने मार्केट को कैप्चर कर लिया है। तो हम लॉन्चिंग की बात करेंगे तो एनएफटी का मार्केट प्लेस लॉन्च हुआ था 19 अक्टूबर 2022। अब देखिए 5 साल के बाद, मतलब पहला एनएफटी मार्केट प्लेस ओपन सिया 2017 में आया, उसके 5 साल के बाद कोई ऐसा मा-, एनएफटी मार्केट प्लेस आता है, दो ही सालों में सारा का सारा मार्केट कैप्चर कर लेता है और कभी पहले नंबर पे कभी दूसरे नंबर के ऊपर चलता है। वॉल्यूम वाइज भी देखेंगे और लोगों के ट्रैफिक वाइज भी देखेंगे तो इसको अच्छा खासा रेवेन्यू बनता है, क्योंकि one two one two top five में भी रहेगा तो भी अच्छा खासा ही इसको पैसा मिलेगा और यूजर्स भी अच्छे खासे मिलेंगे। ऐसे तो 800 है बट ये 2 नंबर के ऊपर है, मतलब पैसा अच्छा खासा मिल रहा है। मार्केट प्लेस को अच्छा खासा रन करवाया 2022 से और फिर इन लोगों ने 14 फरवरी 2023 को इसका नेटिव टोकन लॉन्च कर दिया ब्लर। ब्लर नेम का नेटिव टोकन हमारे सामने आया। अगर हम समझदार होते, या तो हम समझदार हैं, काफ़ी सारे लोग लोगों को मालूम है कि अच्छा एनएफटी मार्केट प्लेस है, काफ़ी मार्केट को कैप्चर किया है, तो ये मान के चलिए जैसे ब्लर डीप में आएगा उठाना चाहिए, क्योंकि ये पैसा कमा रहा है, कंपनी को रेवेन्यू मिल रहा है और वॉल्यूम वाइज और यूजर्स वाइज देखेंगे तो अच्छा खासा नंबर है। तो इसके बारे में जानना बेहद ज़रूरी है। ब्लर का हम प्राइस देखेंगे तो ऑलमोस्ट देखेंगे ये sixty seven point five percent down है, जहाँ पे लॉन्च हुआ था वहाँ से काफ़ी डाउन है। इतना ज़्यादा इसलिए डाउन आया क्योंकि एक तो 2-3 साल एक क्रिएट हुआ इसका प्रोजेक्ट, मार्केट प्लेस चल रहा था, टोकन लॉन्च होते ही इन लोगों ने अच्छा खासा लोगों को एयर ड्रॉप दे दिया। जो लोग N F T buy sell किए थे पहले, तो यूजर्स को क्या किया, इसने नेटिव टोकन का एयर ड्रॉप कर दिया, तो फिर सेलिंग प्रेशर आएगा आएगा, सीधी सी बात है। तो ये टोकन क्या है कि डाउन आ गया और फिर ये स्टेबल हो गया। 0.2 डॉलर के ऊपर पहले भी आया था और वहाँ से फिर एक बार 0.8 गया, मार्केट डाउन गया तो अगेन 0.2 के ऊपर आ गया। एनालिसिस आगे करेंगे, मैं बताऊंगा, ये डबल बॉटम भी हम कह सकते हैं। बाकी अभी इसका और डाटा देखना बाकी है। डाटा वो देखना है कि इस एनएफटी मार्केट प्लेस के ऊपर कौन-कौन से वीसीज ने फंडिंग कर दिया और कितना फंडिंग कर दिया है। दोस्तों ब्लर के अंदर टोटली फंडिंग रेज हुआ था 164 मिलियन डॉलर, मतलब काफ़ी अच्छा खासा फंडिंग रेज हुआ था। इसका नेटिव टोकन नहीं आया था, उससे पहले की बात है। इनमें इन लोगों ने कुछ टोकन सेल किया था, मतलब 113 मिलियन डॉलर के टोकन सेल किए थे पब्लिकली, और बाकी के वीसीज का जो फंडिंग रहा था वो 31% रहा था, मतलब तकरीबन 51 मिलियन डॉलर का फंडिंग रहा था। पहले हम वीसीज की बात करेंगे तो 28 मार्च 2022 को पहला फंडिंग राउंड हुआ था, ऑलमोस्ट 11 मिलियन डॉलर का फंडिंग रेज हुआ। इसके अंदर पार्डियम नेम का जो कंपनी है, जो कि हर एक वीडियो के अंदर बात करते हैं, एक बड़ा वीसीज है, अच्छे प्रोजेक्ट में वो पहले इन्वेस्टमेंट कर देता है, तो पहले राउंड के अंदर लीड कर रहा था पार्डियम, ऑलमोस्ट 11 मिलियन डॉलर का फंडिंग। सेकेंड, 21 नवंबर 2023 को 40 मिलियन डॉलर का फंडिंग होता है और यहाँ पर डिस्क्लोज नहीं किया है कि किस किस लोगों ने पैसा डाला है।
और आगे हम बात करेंगे इन लोगों ने जो पब्लिकली सेल किया था टोकन को 0.2 डॉलर के ऊपर किया था। तो देखिए जिन लोगों ने यहाँ पर उठाया था 113 मिलियन डॉलर का फंडिंग उठाया था, तो अभी हम देखेंगे करंट टाइम में 0.2 डॉलर चल रहा है और इन लोगों ने टोकन जब सेल किया था तब भी 0.2 डॉलर ही चल रहा था। तो अभी देखिए आरओआई क्या है, इन लोगों ने 113 मिलियन डॉलर पब्लिकली लोगों ने लगाया होगा, वो लोग तो अब लॉस में जाना शुरू हो जाएंगे। तो अच्छी चीज़ तो ये है कि अब टोकन ज़्यादा नहीं गिर पाएगा। तो फिर क्या होगा, 113 मिलियन डॉलर जिन लोगों ने लगाया अगर उसने होल्ड किया है तो फिर वो एवरेज करना शुरू कर देंगे और टोकन भी सस्टेन कर लेगा। तो ये भी जानना ज़रूरी है कि कहाँ पे टोकन सेल हुआ था, कितना सेल हुआ था और वहाँ से प्राइस अभी क्या चल रहा है। तो जहाँ प्राइस चल रहा है वहीं प्राइस के ऊपर ये टोकन को पहले पब्लिकली सेल किया गया था। बाकी हम इसके मार्केट के आंकड़े देखेंगे तो अभी करंट टाइम के अंदर 347.29 मिलियन डॉलर का मार्केट कैप अभी चल रहा है। इसकी जो मैक्सिमम सप्लाई है 3 बिलियन डॉलर्स और अभी सर्कुलेटिंग के अंदर इसके टोकन 58% आ चुके हैं, मतलब ऑलमोस्ट 1.74 बिलियन टोकन्स सर्कुलेटिंग के अंदर आ चुके हैं। अब बाकी की सप्लाई कब आएगी, तो इसका जो मैकेनिज्म है लॉकिंग वाला है, बट डेली टोकन अनलॉक होते जाएंगे। अब डेली कितना रेशियो है अनलॉकिंग का तो वो मैं बता देता हूँ। Daily zero point zero seven percent token ही अनलॉक होगा, तो 10 दिन में 0.7%, महीने भर में 2% के आसपास टोकन अनलॉक होगा, 10 महीने में 20% टोकन ही वो अनलॉक होगा। अब टोकन ज़्यादा इसलिए अनलॉक हो रहा है क्योंकि ब्लर का जो एनएफटी मार्केट प्लेस है वहाँ पर यूज़र एनएफटी को बाय सेल करेंगे तो उसे रिवार्ड के रूप में भी ब्लर मिलेगा। एनएफटी कोई क्रिएट करेगा और वहाँ पे रखेगा तो उसको भी रिवार्ड के रूप में ब्लर मिलेगा। तो उसको देने के लिए यहाँ पर इन लोगों का प्लानिंग है कि हर दिन 0.07% टोकन है जो सप्लाई है वो अनलॉक्ड हो, तो सालाना 20% सप्लाई आएगी, 20 से ज़्यादा ज़्यादा सप्लाई आएगी। तो ये मान के चलिए दो ही सालों के अंदर सारे के सारे टोकन हैं वो सर्कुलेटिंग में आ जाएंगे। एक आंकड़ा यहाँ पर आप ध्यान में रख सकते हैं कि इसकी मैक्सिमम सप्लाई 300 करोड़ से ज़्यादा नहीं जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बताया गया है। एक पॉजिटिव चीज़ ये भी है कि 58% टोकन तो आ चुके हैं सर्कुलेटिंग के अंदर और बाकी धीरे धीरे आने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इसका हम चार्ट देखते हैं। दोस्तों ये बाइनेंस का चार्ट है, इसके अंदर हम देखेंगे तो लॉन्चिंग के बाद ब्लर नेम का टोकन 0.8 डॉलर तक गया था और फिर 0.1415 के आसपास आया था। तो सभी को मालूम है, हम हर एक वीडियो के अंदर बताते हैं, एक चीज़ याद रखनी है, अगर मैं बताऊँ या ना बताऊँ, अगर अच्छा प्रोजेक्ट है और बाइनेंस लिस्ट करता है और वो नया नया है और वो टोकन ने एक भी रैली नहीं किया है तो almost ten x to twenty x तक रैली हमने देखे हैं हिस्ट्री के अंदर। कोई भी Cryptocurrency बाइनेंस में आता है वो एक बार बॉटम मारता है, बॉटम का हमें पता चल रहा है तो वहाँ से वो ten x to twenty x तक रैली करता है। चाहे आप शिबा इनू को देख लो, पीप को देख लो, वो मीम है, फ्लोकी को देख लो, वो भी मीम है, तो वो भी चले हैं तो और स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट तो चलेंगे ही चलेंगे। अब मार्केट कैप के हिसाब से ब्लर की बात करेंगे तो ब्लर का अभी साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर का मार्केट कैप चल रहा है, तो प्राइस है जीरो पॉइंट टू डॉलर। अगर वही market cap three point five billion dollar बनाता है तो इसका प्राइस चला जाएगा वन पॉइंट नाइन डॉलर, जो कि 3.5 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप तो अभी पी पेन फ्लोकी का है, मीम Cryptocurrency का है, तो बुल रन में ये तो होना ही है, मतलब शॉर्ट टर्म में भी होना है। और लॉन्ग टर्म में हम देखेंगे 35 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप ये बना लेता है, तो बुल मार्केट के अंदर अगर 35 बिलियन डॉलर चला जाता है, क्योंकि टॉप लेवल का है NFT marketplace based token, तो फिर आप इसका प्राइस 19 से 20 डॉलर के ऊपर भी देख सकते हैं। और यहाँ से क्या होगा वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, बट इसमें आप मिनिमम टेन एक्स के आसपास के आंकड़े देख सकते हैं। अगर मार्केट में बुल रन आया, सभी टोकन चले, तो ब्लर में भी आप रैली है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो का फ़ायदा ब्लर होल्डर को भी होगा और अगर कोई बंदा टोकन खरीद रहा है उससे भी होगा, और काफ़ी मुझे लगता है कि हेल्पफुल रहा होगा, तो लाइक्स बिल्कुल करना, इस वीडियो को शेयर भी बिल्कुल करना।